गुद्ध मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पार्शिल डिफ्रेंशेशन में आईला स्थोरम पढ़ेंगे दिसका स्टेट्मेंट है अब यह देखें आप इक्वेशन नंबर वन मानें और इसको इक्वेशन नंबर वन को किसे साथ डिफेंशेट के विद रिस्पेक्ट टो एक्वेशन के साथ चलते जाए, चलते जाए, को दिक्कत नहीं है, यहाँ पहुंच जाओ गया, अब एक को किस के साथ करें, वाई के साथ डिफिरिंशेट करें, तो यह आ जाएगा, यह एक वटे एक्स है, यह देखें आप, वाई से मल्टिप्लाई कर दीजिएगा, यह दो और तीन को जोड़ दीजिएगा, यह आपका आज आएगा, दिस इज आएलेश थोरा, ठीक है, और जनल फार्मूला, X1, DL, X2, DL, X2, DL, X1, this is equal to this one, ओमोजेनियस फंक्शन की डेफिनिशन क्या होगी, यह होती है, X1, Y1, Y2, X, Y, Y, अभी यह देखे, इफ, F, X, Y is your homogeneous function, दिस दिस हो जाएगा यहां जाओगे कितने डिगरी का है यह एक बटे दो का आगे क्या अगर इफ यूज ओमोजेने फंक्शों डिगरी हैं इन एक्स य दन शो दाट इस ठीक है एक्स के साथ कीजिए यहां जाएंगे चलते जाएं इसे परकार दूसरे इक साथ एडिंग 2 और 3 दो तीन को जो लिए अब का रजल्ट आ जाएंगे अब आगे देखे थोरम यह बहुत ही इंपोर्टेंट थोरम है इफ यू इजए होमोजीनिस फंक्शन ओफ डिग्री अन इन एक्स एंड वाई दन पूब देट इस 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 ओके दूसरे क्या है यह तीस रख्या है तो बारी बारी तीनों सिंप्लिफाइ करेंगे तो यह क्या करें सिंस यू जो हमोजीनिस फंक्शन ओफ डिग्री अन इन एक्स वाई दन बाई आई लेर स्थोरम क्या होता है ठीक है ओके एक्स जिसाद डिफिरिंशेट करो वाई को तो आप यह जाएगे सिंप्लिफाइ करते जाएं यह जाएगे फिर वाई को कि इसके साथ करते हैं वाई के साथ ठीक है बट हम यह जानते हैं हर केस में नहीं होगा बहुत कुछ केशों में ऐसा हो जाएगा यह देखें आप यह चलते जाए रेजर्ट थ्री आप क्या करें मुल्टिप्लाइट टू बाई एक्स बाई वाई एडिंग तो वी विल गेट इस रेजर्ट इसी परकार एक एक एक्जाम्पल है वेरिफाई आएलास थोर्म यूज इसकोल तो दीश साइन का किस्म चेंज हो जाए तो यह क्या हो गया एक्स की जीरो एक्स को फॉम में लिख सकते ही यूज हो जाएगा ओफ डिग्री जीरो इन एक्स एंड वाई देन एक्स ठीक है ओके यह हो जाएगा प्रोम वन देखें आप यह निकाले आ जाएंगे यहाँ पहुंच लेक्त ने जाले और यह आपका रजल्ट आजया है